ये सवाल में पास्ट रिकॉर्ड से हमें पता चलता है कि जो कस्टमर है वो टैक्स फ्री बॉन्ड ख़रीदता है, उसकी probability जो है वो पॉइंट सिक्स परसेंट है। तो हम टैक्स फ्री बॉन्ड को बी कह देते हैं। फिर उसके बाद इन्वेस्टमेंट इन्वेस्ट करता है वो म्यूचुअल फंड्स में, तो म्यूचुअल फंड की probability जो है वो पॉइंट थ्री है, तो म्यूचुअल फंड को एम कह देते हैं। यानी कि probability ऑफ बी जो है वो पॉइंट सिक्स है बॉन्ड्स की, और म्यूचुअल फंड की probability जो है वो पॉइंट थ्री है। फिर आगे वो कंटिन्यू कर रहे हैं sentence, and will invest in both tax free bond and mutual fund with probability point one five. तो इसमें ये क्योंकि एंड यूज़ किया इसने, अभी साइमल्टेनियसली दोनों में एक साथ एट अ टाइम इन्वेस्ट कर रहा है, तो ये इंटरसेक्शन कहलाएगा। तो जब भी बोथ और एंड का वर्ड आए तो इसका मतलब है कि ये इंडिकेट कर रहा है कि ये इंटरसेक्शन हो सकता है ये। अब क्योंकि ये पूरा सेंटेंस से पढ़ के यही पता चल रहा है कि वो टैक्स फ्री बॉन्ड में भी इन्वेस्ट कर रहा है और साथ ही साथ म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट कर रहा है, दोनों में एक साथ कर रहा है, तो उसकी probability दी है, तो ये इंटरसेक्शन कहलाएगा ये आपके पास। तो बी इंटरसेक्शन एम जो जाएगा वो फिफ्टीन परसेंट हो जाएगा। फिर आगे चलते हैं, at this time find the probability that customer will invest either tax free bond और म्यूचुअल फंड्स। तो जब भी और का वर्ड आ जाए इसका मतलब है यूनियन फाइंड आउट करने के लिए दे रहा है, ये चॉइस दे रहा है आपको। जब भी चॉइस दो ना आपके पास तो आपने यूनियन फाइंड आउट करना होता है। अच्छा, अब यूनियन का आसान सा एक फार्मूला ड्राइव किया हुआ है हम लोगों ने कि यूनियन आप अगर निकालें तो आप probability of B plus probability of M, क्योंकि बी यूनियन एम हम निकाल रहे हैं तो probability of B plus probability of M हम ऐड कराएंगे, और क्योंकि इनके साथ जो है बी इंटरसेक्शन एम दो दो दफ़ा ऐड हो रहा होगा तो उसको एक दफ़ा माइनस कराते हैं। इस तरह से हमने फार्मूला एक ड्राइव किया था। इस फार्मूलाज में वैल्यूज पुट करेंगे और हमारे पास बी यूनियन एम आ जाएगा। तो 75% चांस है कि किसी एक में तो जो है वो इन्वेस्ट कर देगा, या तो बी में कर देगा या एम में कर देगा या दोनों में कर देगा, बी और एम में। तो यूनियन के अंदर इंटरसेक्शन भी इंक्लूड होता है। अच्छा, बी पार्ट कर लेते हैं इसका। सारी वैल्यूज़ गिवन थी हमें, यूनियन भी हमने फाइंड आउट कर लिया था, इंटरसेक्शन में पहले से गिवन था। अब वो बोल रहा है कि neither tax free bond nor mutual fund, तो इसको लिखते इस तरह से, ना तो वो बॉन्ड में कराए ना वो म्यूचुअल फंड में कराए, तो इन दोनों पे प्राइम लगाते हैं और बीच में इंटरसेक्शन लिखते हैं। तो जो इस तरह की स्टेटमेंट होती है ना, तो आप उसको इंटरसेक्शन के ज़रिए साइमल्टेनियस स्टेटमेंट, अच्छा, इसको अगर आप Venn डायग्राम में देखें ना तो वो इस तरह से Venn डायग्राम में नज़र आएगा। आपके पास ये बी है और ये एम है, तो बी और एम आ गया। तो ना तो ये इस रीजन में होना चाहिए बी में, ना बी में होना चाहिए, और ना वो एम के अंदर होना चाहिए। ये आपको फाइंड आउट करना है। यानी कि ये जो ये जो बी और एम है ना, इसके अलावा आपने सब फाइंड आउट करना है। अब अगर हम इसको probability के तौर पे देखें तो ये टोटल probability आपके पास वन होती है, तो वन में से अगर आप बी यूनियन एम निकाल दें तो ये वाला रीजन सारा बच जाएगा। तो इसका फॉर्मूला भी इसी तरह बना हुआ होता है कि B prime intersection M prime अगर आपने निकालना है तो वन में से आप माइनस कर दें probability of B union M, तो जो आपका रिक्वायर्ड आंसर है वो आ जाएगा। तो अब ये बी यूनियन एम होता क्या है कि बी में भी हो वो एम में भी हो, बी और एम दोनों इंक्लूड हो जाते हैं। लेकिन जब हम इसको वन में से माइनस करा देते हैं तो ना तो वो बी में रहता है ना वो एम के अंदर रहता है। अच्छा, इसको एक और तरीके से भी ड्राइव कर सकते हैं फॉर्मूला को कि अगर ये लिखा हुआ है आपके पास B prime intersection M prime, इस पे आपने डी मॉर्वर्स लॉ लगाया तो ये हो जाएगा बी इंटरसेक्शन के बजाय यूनियन आ जाएगा एम और ये होल प्राइम हो जाएगा। अब इसका तो सिंपल सिंपल ये फॉर्मूला है कि बी यूनियन एम का होल प्राइम चाहिए तो आप टोटल में से बी यूनियन एम ही माइनस कर दें। तो इस तरह से भी ये ड्राइव हुआ हुआ ये फार्मूला। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, ये काफ़ी यूज़ होता है काफ़ी सवालात के अंदर। इस फार्मूले में हम अपनी वैल्यूज़ रखेंगे और ये हमारे पास 25% चांस है कि ना वो बॉन्ड में इन्वेस्ट करेगा ना वो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करेगा। अच्छा, इसके बाद है if each code item in a category begins with three distinct letter. तो एक कोड है उसके अंदर तीन डिफरेंट लेटर्स हैं, यानी यानी कि मैं सबसे पहले एक कोड जनरेट करता हूँ, उसके अंदर ए बी सी ये डिफरेंट लेटर हो गई है, डिफरेंट टाइप के लेटर होंगे ये। फिर उसके बाद followed by four distinct non zero digit, तो four non zero digit distinct होंगे तो इनको भी डिस्टिंक्ट नंबर्स यहाँ पे आ जाएंगे। अच्छा, अब हमारे पास लेटर कितने होते हैं टोटल? टोटल लेटर्स जो होते हैं आपके पास 26 होते हैं। और टोटल नंबर्स कितने होते हैं? ज़ीरो से लेके ज़ीरो से लेके नाइन तक होते हैं। यानी कि अब नॉन ज़ीरो है तो ये ज़ीरो तो आपने हटा देना है, तो वन से लेके नाइन तक होते हैं, तो टोटल नाइन नंबर्स होंगे हमारे पास।
तो अब इसमें अब क्योंकि हमने probability फाइंड आउट करनी होगी, अब हम आगे पढ़ते हैं। Find the probability probability of randomly selecting one of these code item with the first letter of vowel, first letter उसका वॉवेल हो, and the last digit is even, last digit even हो। तो सबसे पहले तो हम अपना sample space फाइंड आउट कर लें। तो sample space किस तरह से फाइंड आउट करेंगे हम कि तमाम पॉसिबल वैल्यूज़ जो है ना सबसे पहले वो फाइंड आउट करेंगे ताकि उसको डिनोमिनेटर के अंदर रखें। तो 26 लेटर्स होते हैं हमारे पास, तो सबसे पहले यहाँ पे 26 लेटर आ जाएंगे। 26 में से कोई एक की चॉइस आ जाएगी यहाँ पर, तो 26 में से कोई एक यहाँ पर आ जाएगा। अब क्योंकि डिस्टिंक्ट लेटर्स हैं ये, तो अगली दफ़ा जो है एक की चॉइस कम होती रहेगी। 26 में से एक यहाँ पर आ जाएगा तो फिर यहाँ पे 25 आएगा, फिर 24 आ जाएगा। तो ये लेटर्स की नंबर ऑफ पॉसिबल वेज ख़त्म हो गया। अब हम स्टार्ट करते हैं नंबर्स के। तो नंबर है हमारे पास टोटल 9, तो सबसे पहले 9 आएगा, फिर ये 9 में से कोई एक यहाँ प्लेस हो जाएगा, फिर 8 हो जाएगा, फिर 8 में से कोई एक यहाँ प्लेस हो जाएगा, फिर 7 हो जाएगा, फिर 7 में से कोई एक प्लेस हो जाएगा तो 6 हो जाएगा। तो ये आपके पास total possible number of ways इतने सारे जो है कोड बन सकते हैं इसके। तो ये टोटल कोड्स आ गए हमारे पास। अब हम अपना सवाल आ जाते हैं। अच्छा, इसको नंबर ऑफ sample space कह देंगे, number of elements in sample space. अब सवाल की तरफ आते हैं। फर्स्ट लेटर जो है वॉवेल होना चाहिए, तो वॉवेल जो है ना ए ई आई ओ यू होते हैं और वो 5 वॉवेल्स होते हैं। तो फर्स्ट पे आपके पास रिस्ट्रिक्शन है, फर्स्ट पे वॉवेल 5 आ गया, तो 5 में से कोई एक यहाँ पे नंबर प्लेस होगा, फिर टोटल आपके पास 26 थे तो यहाँ पर 25 आ जाएगा, फिर 25 में से कोई एक यहाँ प्लेस होगा तो 24 हो जाएगा। अच्छा, अब नंबर का स्टार्ट करते हैं, जहाँ से रिस्ट्रिक्शन होती है ना वहाँ से सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। तो जो लास्ट डिजिट है ना वो इवन होना चाहिए। तो अब 1 से लेके 9 तक आपके पास कितने इवेंट इवन नंबर है, 2 है, 4 है, 6 है और 8 है। तो ये टोटल 4 इवन नंबर है। तो सबसे आखिर में जो चॉइस है ना हमारे पास 4 की चॉइस है सबसे आखिर में। अब आप कहीं से भी फिल कर लें, टोटल 9 नंबर है, 9 में से एक यहाँ प्लेस हो जाएगा, फिर 8 अब आपने रखना है यहाँ पे, तो यहाँ पे 8 की चॉइस आ जाएगी, फिर 8 में से कोई एक प्लेस होगा 7 की चॉइस आ जाएगी, 7 में से कोई एक प्लेस होगा तो 6 की चॉइस आ जाएगी। ये आपका बन गया इवेंट। अब क्या करना है, probability ऑफ इवेंट निकालनी है तो डिवाइड करना है आपने उसको टोटल से, probability of event divide by probability of sample space, total से यानी कि डिवाइड करना है, और ये आंसर हो गया आपके पास।
An automobile manufacturer is concerned about a possible recall of its best-selling four-door sedan. If there are, there were a recall, there is a probability of 25% of a defective in brake. तो defective in brake को जो हम लोग बी से डिनोट करते हैं और फिर 25% इसको दे देते हैं। अच्छा, इसके बाद जो है 18% डिफेक्टिव इन ट्रांसमिशन, तो ट्रांसमिशन को 18% दिया। उसके बाद 17% defective in fuel system, fuel system को 17% दिया। अच्छा, उसके बाद वो आगे कंटिन्यू कर रहा है कि 40% of defect in some other, तो 40% जो है वो अदर में आ जाएगा। अब सवाल इसका पढ़ते हैं क्या बोल रहा है वो। What is the probability that the defect is in the brake और फ्यूल सिस्टम। अब ये चॉइस दी हुई है, या तो फ्यूल सिस्टम के अंदर डिफेक्ट हो या ब्रेक सिस्टम में डिफेक्ट हो, तो इसकी probability फाइंड आउट करनी है, यानी कि यूनियन फाइंड आउट करने के लिए बोल रही है। बीच में और का वर्ड भी आ गया तो और चॉइस भी मिल गई, तो ये यूनियन है ये। फिर यूनियन के साथ साथ इसने एक चीज़ दे दी हमें कि if the probability of defective in both system simultaneously, simultaneously दोनों के अंदर डिफेक्ट आ जाए तो उसकी probability भी इसने हमें दे दी 15%, तो वो आ गई हमारे पास 15% probability. अब फार्मूला बहुत सिंपल सा है, अभी इससे पहले वाले सवाल में भी हमने फार्मूला अप्लाई किया था कि probability of B union F निकालना है, तो आप क्या करेंगे, सेपरेटली बी को ऐड कराएंगे एफ के साथ, लेकिन इसका जो इंटरसेक्शन है वो दो दफ़ा ऐड हुआ हुआ होगा, तो हम इसको एक दफ़ा माइनस करा देंगे। देखें ये इस तरह से होता है, ये बी है, ये एफ है, तो जब आप बी को ऐड करा रहे हैं तो ये सारा पोर्शन आ जाएगा जिसके अंदर ये इंटरसेक्शन वाला भी आएगा, और जब आप अलग से ऐड करा रहे हैं तो ये सारा पोर्शन आ जाएगा जिसके अंदर ये इंटरसेक्शन भी आ जाएगा। तो ये इंटरसेक्शन जो दो दफ़ा ऐड हो रहा है इसलिए ये माइनस होता है एक दफ़ा। फिर ये वैल्यूज पुट करेंगे हम और ये आंसर आ जाएगा हमारे पास। फिर इसका नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट पार्ट में लिखा है what is the probability that there is no defect in either brake और the fuelling system. तो इस तरह से ये फाइंड आउट करने के लिए बोल रहे हैं कि ना तो ब्रेक के अंदर डिफ़ॉल्ट हो ना वो फ्यूल सिस्टम के अंदर फॉल्ट हो, तो नाइदर की वजह से ये प्राइम लगेगा, ये not default की वजह से ये प्राइम लगेगा। और जब इस तरह की स्टेटमेंट होती है ना, दोनों को एक साथ यूज़ कर रहे होते हैं, तो ये इसमें इंटरसेक्शन लगता है। ना तो ब्रेक में फॉल्ट हो ना ही फ्यूल सिस्टम में फॉल्ट हो, तो उसको इस तरह इंटरसेक्शन से डिनोट करते हैं। अब ये पहले भी मैंने आपको बताया था कि ये अगर आपके पास ये ये बी है और ये एफ है और ये आपके पास sample space है, तो टोटल sample space की probability वन होती है, टोटल probability आपके पास वन होती है। अब देखें ये बोल रहा है कि बी में भी ना हो एफ में भी ना हो, तो ये बी में भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है और एफ के अंदर भी नहीं है, ये सब कैंसिल कर दिया हमने। तो इसका मतलब है इन दोनों के बाहर है। तो ये जो रीजन हमने कैंसिल किया ना, ये असल में है बी यूनियन एफ है ये रीजन। तो इसका फॉर्मूला बनता है कि अगर टोटल में से हम माइनस कर दें B union F, total one में से माइनस कर दें probability of B union F, तो हमारे पास ये डिज़ायर्ड आंसर आ जाएगा ये। अच्छा, फिर इसका एक और भी तरीका ये कि B prime intersection F prime है, इसको आप डी मॉर्गस लॉ से ओपन कर लें कि डी मॉर्गस लॉ ये है कि अगर इंडिविजुअल प्राइम लगा हुआ है तो आप इसको होल प्राइम कर सकते हैं, लेकिन उसका अंदर का साइन चेंज करना पड़ेगा आपको। इंटरसेक्शन है तो वो यूनियन हो जाएगा। अब ये कॉम्प्लीमेंट का फॉर्मूला भी आपको पता है कि बी यूनियन एफ का कॉम्प्लीमेंट निकालना है तो आप क्या करें, टोटल में से बी यूनियन एफ ही माइनस कर दें, तो इस तरह से भी ये फार्मूला ड्राइव हो जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला ये, जो काफ़ी सारे सवालात में यूज़ होता है। आगे वैल्यूज़ पुट करें और ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। अच्छा, ये सवाल में if a letter is chosen from English alphabet, तो टोटल इंग्लिश अल्फ़ाबेट आपके पास 26 होता है। फाइंड द probability, तो probability फाइंड आउट करनी है that the letter is vowel exclusive of Y. तो वाई तो वैसे भी वॉवेल नहीं है, तो हमारे पास वॉवेल कितने होते हैं, ए ई आई ओ यू, ये पांच वॉवेल होते हैं हमारे पास। इसका सिंपल सा आंसर है फाइव डिवाइडेड बाय टोटल। तो अगर कोई भी एक लेटर चूज करेंगे टोटल 26 में से, उसमें से वॉवेल निकाला है तो फाइव डिवाइड बाय 26 इसकी probability होगी। अच्छा, फिर नेक्स्ट है find the probability that the letter is listed somewhere ahead of the letter J, यानी कि बिफोर लेटर जे पे होगा, वहाँ से पिक हो जाए उसकी क्या probability है, यानी कि उसके अंदर आता है A B C D E F G H I और ये जे। तो ये जे को छोड़ के ये सारे जो होंगे इनमें से कोई एक पिक हो जाए तो इसकी probability फाइंड आउट करनी है। तो इनको टोटल काउंट करेंगे तो ये नाइन बनते हैं और इसकी probability होगी nine divide by total, nine divide by twenty six. अच्छा, उसके बाद है is listed somewhere after G, तो जी के बाद जितने एलिमेंट होंगे ना उसको आपने इंक्लूड करना है। तो जी एच आई जे के और ये इस तरह चलता रहेगा, ये जेड तक जाएगा। तो ये आपके पास टोटल बनते हैं नाइनटीन अल्फ़ाबेट्स बनते हैं। तो nineteen divide by total twenty six ये आंसर हो गया इसका।